नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं और ये जो वैकेंसी आई हुई है पैसिफिक वर्ल्ड स्कूल से आई हुई है दोस्तों। तो इस वैकेंसी के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी की अपडेट रोजाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे we are hiring P R T के लिए जो वैकेंसी है pre primary teacher P R T में general class one two teacher की आवश्यकता है। इसके अलावा जो है English, Hindi, mathematics, E V S, social science, science, computer science और मैंड्रिन, स्पेनिश। इसके अलावा जो tgt में है इंग्लिश, हिंदी, मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस, जर्मन, संस्कृत और कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी है दोस्तों। prt और tgt के लिए क्वालिफिकेशन आपका बैचलर डिग्री या फिर मास्टर डिग्री कंसर्न सब्जेक्ट से विथ बीएड या फिर डीएड भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा pgt में जो पोस्ट है वो mathematics, business study, entrepreneurship, physics, economics, computer science, I P, geography, psychology की वैकेंसी है, जिसमें कंसर्न सब्जेक्ट से आपका पीजी यानी मास्टर डिग्री विथ बीएड होनी चाहिए। इसके अलावा एक्टिविटी टीचर में dance, art, physical education, music, librarian, swimming, life guard, doctor, science lab incharge की वैकेंसी, जिसमें कंसर्न सब्जेक्ट से आपका डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए दोस्तों और रिलेवेंट एक्सपीरियंस। यहाँ पे देख सकते हैं इस वैकेंसी को फिल करना है तो आप अपना सीवी जो है वन वीक के अंदर vacancy at the rate Pacific World School dot com पे भेज देंगे। कोई डाउट या कन्फ्यूजन होगा तो देखिए यहाँ मोबाइल नंबर दिया गया है, आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और ये जो वैकेंसी आई हुई है Pacific World School by D P S Indirapuram Greater Noida West की वैकेंसी है। थ्री ईयर आपका मिनिमम एक्सपीरियंस है रिप्यूटेड स्कूल का, तो आप फिल करें। फ्रेशर भी हैं तो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एलिजिबल कम्युनिकेशन स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए। शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा। तो अच्छी वैकेंसी है, एक्सपीरियंस और जो फ्रेशर है वो भी अप्लाई करिए। कोई डाउट या कन्फ्यूजन होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।